अस्सलाम वालेकुम। Now we discuss social study class one, unit 8, page number 65, topic in the sky, आसमान में। At night the sky is dark. रात को क्या होता है? आसमान डार्क यानी ब्लैक होता है। When it is dark, जब ये स्याह होता है, you can see the star, आप क्या कर सकते हैं? स्टार देख सकते हैं। They are very far away, ये बहुत दूर होता है। Sometimes you can see the moon, और किसी वक्त आप क्या कर सकते हैं? मून भी देख सकते हैं। The sky at night, इस पिक में क्या कहा हुआ है? स्काई हमें दिखाया हुआ है रात के टाइम में। और इस पिक में क्या है? The sky at day, दिन के टाइम में स्काई यानी आसमान कैसा होता है वो दिखाया हुआ है। In the day you can see the sky, day time जब आप स्काई देखते हो it looks blue, वो ब्लू कलर का होता है यानी नीले रंग का। You can see white clouds floating by, क्या करते हैं? बादल जो होते हैं वो तैर रहे होते हैं यानी चल रहे होते हैं आसमान पर, वो आप दिन टाइम देख सकते हो। The sun shines brightly during the day, जो सन होता है यानी सूरज होता है वो दिन टाइम चमक रहा होता है, रोशन हो रहा होता है। ड्यूरिंग दौरान यानी the day, day के दौरान, दिन के।
It gives light and warmth to our planet earth. Planet होता है सियारा। सन जो है वो हमारे प्लैनेट यानी अर्थ को क्या देता है? रोशनी भी देता है और वार्मथ भी देता है।
Sometimes the sky is cloudy, किसी वक्त क्या होता है? स्काई क्लाउडी यानी अबर आलूद भी होता है। Never look directly at the sun, directly क्या करना चाहिए हमें? सन की तरफ नहीं देखना चाहिए। It will hurt your eyes, ये आपकी आंखों के लिए ठीक नहीं है, आपकी आंखों को क्या कर सकता है? हर्ट कर सकता है। Birds can fly high up in the sky, जो बर्ड्स यानी परिंदे होते हैं वो क्या कर सकते हैं? आसमान पर ऊंचा उड़ सकते हैं। एरोप्लेन्स फ्लाई इवन हायर, जो एरोप्लेन्स होते हैं वो क्या कर सकते हैं? वो ज़्यादा ऊंचा उड़ सकते हैं, बर्ड से भी ज़्यादा ऊंचा।
Did you know, क्या आप जानते हैं? Hot air balloons were invented in France in 1783. Hot air balloon किसने ईजाद किया था? फ्रांस ने ईजाद किया था 1783 में। The first passengers to travel in a hot air balloon were a sheep, a duck and a rooster. जो पहले पैसेंजर्स यानी मुसाफिर थे जिन्होंने उस हॉट बलून में ट्रैवल यानी सफ़र किया था वो कौन थे? शीप यानी एक भेड़ थी, डक यानी एक बतख थी और एक रोस्टर यानी एक मुर्गा था। हॉट एयर बलून्स होते किस तरह के हमारे पास? ये देखो इस तरह के होते हैं हमारे पास हॉट एयर बलून्स, इन्हें बोलते हैं हम। इस तरह के होते हैं हमारे पास जिसके ज़रिए से हम ट्रैवल कर सकते हैं आसमान में।
Now we discuss question answers. Question number 1 है हमारे पास, describe what you can see in the sky during the day. दिन के टाइम आस, आप आसमान पर क्या देखते हो? आंसर क्या है हमारे पास? सन होता है यानी सूरज होता है, क्लाउड्स यानी बादल्स होते हैं, बर्ड्स और परिंदे होते हैं जो हम दिन के टाइम आसमान पर देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, describe what you can see in the sky at night. आप क्या देखते हो आसमान पर रात के टाइम, वो बताना है आपने। थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास, our national flag has something you can see at night on it, what is it. हमारे नेशनल फ्लैग में कोई ऐसी चीज़ है जो कि हम रात को देखते हैं, what is it, वो क्या है? Guess what. Hmm, stars and moon है हमारे पास। Now let's read the next page. Page number 66 work page है हमारे पास। Here are some other things we can see in the sky. यहाँ पर कुछ और चीज़ें हैं जो कि हम स्काई यानी आसमान पर देखते हैं। Write the names and colour the pictures. आपने इन पिक्चर्स में क्या करना है, कलर करने हैं और इनके साथ इनके नेम्स राइट करने हैं। A kite, an aeroplane, a bird, a helicopter. ये हमारे पास क्या है? An aeroplane, a kite, a bird,
A helicopter. इन पिक्स में आपने क्या करना है? कलर करने हैं इन सारी पिक्स में। Now we discuss fill in the blanks. The sky is high dash the earth, high above the earth. आसमान जो है वो ज़मीन से बहुत ऊंचा है। It is dash at night, it is dark at night. We can see the dash and dash only at night. हम वो कौन सी चीज़ें जो हम सिर्फ रात को देख सकते हैं? Moon and star only at night, जो कि हम सिर्फ रात को ही देख सकते हैं आसमान पर।
Look at the diagram and make a paper glider. Glider कहते हैं बगैर इंजन के जो तैयारा होता है। How far can it glide, वो कितनी दूर तक ग्लाइड कर सकता है वो हमने बताना है। Now do some fun, make a paper glider.
इसके लिए हमें एक पेज चाहिए जिसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा हो और विड्थ थोड़ी कम हो। सेंटर से इसे फोल्ड कर लेना है जैसे स्टेप टू में बताया हुआ है हमें। इसके बाद इधर से हमने फोल्ड कर लेना है, ये जो सेंटर वाली लाइन है ना यहाँ तक, इधर से भी ऐसे फोल्ड कर लेना है। उसके बाद हमने इसे ऐसे टर्न कर लेना है। उसके बाद यहाँ से थोड़ी सी स्पेस छोड़ के फिर ऐसे कर लेना है। यहाँ से उठा के यहाँ पे ऊपर ऐसे कर देना है। फिर हमने इसे ऐसे टर्न कर लेना है। उसके बाद यहाँ से पकड़ के ऐसे, जैसे ये स्टेप सेवन और एट में हमें बताया हुआ है। उसके बाद इसे ऐसे कर लेना है। ये हमारे पास एक ग्लाइडर बन गया जैसे ये नाइन में बताया हुआ है।
Things you can do, draw a picture of the sky and what you can see in it. आपने स्काई की पिक्चर ड्रा करनी है और उस पर आप क्या क्या देखते हो वो भी आपने ड्रा करना है साथ में। Write about the things you can see in the sky. इसमें आपने क्या करना है, राइट करना है स्काई पर जो जो चीज़ें आप देखते हो। ये सारा काम आपने अपनी नोटबुक्स पे करना है।
नेक्स्ट हमारे पास पेज नंबर 68 है, Unit 8, what we have learn. Unit 8 में हमने क्या क्या लर्न किया उसके बारे में डिस्कस करेंगे। I have learn about the earth, earth के बारे में यानी ज़मीन के बारे में, माउंटेन्स पहाड़, हिल्स पहाड़ियाँ, rivers, plains, sea and forest, इन सारी चीज़ों के बारे में हमने लर्न किया है। और नेक्स्ट क्या हमारे पास things we can see In the Sky during the day. During the day हम स्काई पर क्या क्या देखते हैं उसके बारे में हमने लर्न किया। Things we can see In the Sky at night, night में हम स्काई पर क्या क्या देखते हैं उसके बारे में हमने इस चैप्टर में यूनिट नंबर 8 में डिस्कस किया है। नेक्स्ट हमारे पास है what can you see in this picture. आप इस पिक्चर में क्या देख सकते हो। Tell your teacher about something you have learn about the planet earth. इस प्लेनेट अर्थ के बारे में आपने क्या क्या पढ़ा उसके बारे में आपने टीचर से something you have learn about the planet earth. इसमें उन्होंने कहा हुआ है जो आपने लर्न किया है वो आपने टीचर के साथ क्या करना है, डिस्कस करना है, यानी टीचर को बताना है। तो आप इसे अच्छे से लर्न कर लोगे। जब आप लोग स्कूल आएंगे तो हम इसे और भी डिटेल से डिस्कस करेंगे। The earth is round like a ball. Earth क्या है, गोल है, बॉल की तरह, जैसे कि हमने प्रीवियस यूनिट में पढ़ा। लाइक अ ह्यूज बॉल, ज़मीन हमारी किस तरह की है, लाइक अ ह्यूज बॉल, एक बड़ी गेंद की शक्ल की है। Never look directly at the sun, sun की तरफ यानी सूरज की तरफ बराह रास्त हमें नहीं देखना चाहिए। Rivers flow into the sea, rivers जो होते हैं वो क्या कर जाते हैं, फ्लो कर जाते हैं, सी यानी समंदर में बह जाते हैं। We must look after the earth, हमें ज़मीन की देखभाल करनी चाहिए। It is our home, ये हमारा घर है, ज़मीन की हमें देखभाल करनी चाहिए।